बच्चों, वीडियो के तीसरे पार्ट में है और अंतिम पार्ट में है, इसमें हम देखेंगे कि कैसे income and expenditure account cash as well as credit दोनों ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करता है। ये सारी बात समझने से पहले मैं दो मिनट के लिए आपको एक चीज समझा देना चाहता हूं। मेथड ऑफ अकाउंटिंग। अकाउंटिंग करने का दो मेथड होता है। अकाउंटिंग को अकाउंटिंग करने का दो मेथड होता है, एक cash basis और दूसरा Accrual basis. ठीक है, cash basis में हम लोग ये सीखें कि जब भी आपके पास कैश आया आप क्या करते हो, रिकॉर्ड करते हो। ठीक है, कैश गया आप क्या करते हो, रिकॉर्ड करते हो। चाहे वो कैश करंट ईयर का हो तब भी रिकॉर्ड करना है, ठीक है, वो कैश प्रीवियस ईयर का हो, बीता हुआ साल का हो तब भी रिकॉर्ड करना है, वो advance ईयर मतलब आने वाले साल का हो तब भी रिकॉर्ड करना है। आप जब cash basis फॉलो करते हो तो आप एक ही बात आपके दिमाग में रहता है कि कैश आया तो रिकॉर्ड करो, कैश गया तो रिकॉर्ड करो। इसी तरह हम लोग ये सारा चीज़ हम लोग देखा करते थे, cash book जब बनाते थे तब, receipt and payment जब बनाते थे तब, उसमें हमें एक ही चीज़ सिखाया गया कि जब भी कैश रिसीव हो तो आप लिखो, जब भी कैश <clears throat> पेड हो तो आप लिखो, वो करंट ईयर का हो प्रीवियस ईयर का हो कोई मतलब नहीं। लेकिन आपको मैं बता देना चाहता हूं, income and expenditure account cash basis record नहीं करता, वो रिकॉर्ड करता है Accrual basis. तो आइए जानते हैं Accrual basis होता क्या है। इसमें बच्चों हम एक ही बात जानेंगे कि ऑल एक्सपेंसेस एंड इनकम, जितने भी तरह के एक्सपेंसेस हो इनकम हो, वो एक ही बात को ध्यान रखेंगे, अगर वो करंट ईयर का हो, मेरे साथ फिर से बोलना, जितने भी एक्सपेंसेस जितने भी इनकम अगर वो करंट ईयर के हो तभी हम उसे रिकॉर्ड करेंगे। प्लीज फिर से समझो इस बात को, जितने भी एक्सपेंसेस हैं जितने भी इनकम है अगर वो करंट ईयर के हो तभी हम रिकॉर्ड करेंगे। वो क्रेडिट में हो या कैश में हो इससे मतलब नहीं, वो क्रेडिट में हो कैश में हो हमें इससे मतलब नहीं, हम रिकॉर्ड करेंगे। बट कंडीशन क्या है, वो क्या होना चाहिए, करंट ईयर का होना चाहिए। अगर कोई भी ट्रांजैक्शन करंट ईयर का होगा, करंट ईयर का होगा, वो कुछ भी इनकम हो कुछ भी इनकम हो, वो एक्सपेंसेस हो, अगर वो करंट ईयर का होगा तो हम लोग रिकॉर्ड करेंगे, वो कैश में मिले तब भी और ना मिले तब भी। इस बेसिस ऑफ अकाउंटिंग को हम लोग क्या बोलते हैं, Accrual basis अकाउंटिंग बोलते हैं। और income and expenditure बनाते समय हम लोग इसी बात का ध्यान रखेंगे कि वो इनकम वो एक्सपेंसेस करंट ईयर का होना चाहिए। सर एक बात बताओ, अगर वो प्रीवियस ईयर, अगर पिछले साल का वो एक्सपेंसेस होगा तो क्या हम रिकॉर्ड करेंगे? बिल्कुल भी नहीं। सर वो अगर आने वाले advance ईयर के लिए होगा तो रिकॉर्ड करेंगे क्या? बिल्कुल भी नहीं बच्चों। बस एक ही बात आपको जानना है, वो इनकम और एक्सपेंसेस करंट ईयर का होना चाहिए तभी हम रिकॉर्ड करते हैं। बहुत अच्छा समझ रहे हैं आप, बहुत अच्छा समझ रहे हैं। एक चीज मैं आपको और समझाना चाहता हूं, आइए देखते हैं।
ये Accrual basiss ना तीन कंसेप्ट को, तीन टर्म्स को आपके सामने लाता है। पहला टर्म होता है प्रीपेड advance, ठीक है। आइए जरा इसके बारे में समझते हैं। ये जब भी Accrual basiss आता है ना, वो तीन बेसिस को, तो प्रीपेड बेसिस हमें ये बोलता है कि कोई भी एक्सपेंसेस जब आपको समय से पहले मिल जाए, सर समय से पहले मिल जाए मतलब आप अगर करेंट ईयर में हो और वो आपको आने वाले समय के लिए करेंट ईयर में ही मिल जाए, तब आप उसे क्या रिकॉर्ड करेंगे? बिल्कुल भी नहीं। क्यों नहीं रिकॉर्ड करेंगे? क्योंकि ये एक्सपेंसेस करेंट ईयर का नहीं है। तो सर advance मतलब ही यही होता है कि कोई भी एक्सपेंसेस जब आप करेंट ईयर, करेंट ईयर में आने वाले साल के लिए, advance ईयर के लिए अगर आप Payment करते हो तो ऐसे एक्सपेंसेस को हम रिकॉर्ड नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि Accrual basiss बोलता है कि करंट ईयर के एक्सपेंसेस को ही रिकॉर्ड करना है। सर एक एग्जांपल दो आप, जैसे आप जो मोबाइल रिचार्ज करवाते होगे तो आप पहले क्या करते हो, Payment करते हो। आने वाले जब तक जितने समय के लिए आपको ये सर्विस चाहिए उसके लिए आप Payment पहले करते हो। तो ये एक तरह का क्या एग्जाम्पल है, प्रीपेड का है, advance का है। तो मेरा सवाल ये है कि प्रीपेड और advance नेचर के कोई भी एक्सपेंसेस होंगे तो क्या आप Income and Expenditure में लिखोगे? क्या नहीं लिखोगे। क्यों नहीं लिखोगे? क्योंकि वो करंट ईयर से बिलोंग नहीं करता। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। Accrual basiss दूसरा कंसेप्ट जो आपके सामने लाता है उसका नाम होता है outstanding, ड्यू बताओ, अनपेड बताओ, सारी बातें एक ही होती है। Outstanding में क्या समझते हैं हम लोग, ये देखिए, कोई भी खर्चा जो कि करंट ईयर का हो, अगर वो पेड या फिर रिसीव ना हुआ हो, अगर वो पेड और रिसीव ना हुआ हो और वो करंट ईयर को बिलोंग करता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, outstanding. मेरा अगला सवाल बच्चों, क्या हम इसे Income and Expenditure में रिकॉर्ड करेंगे या नहीं करेंगे? बिल्कुल रिकॉर्ड करेंगे सर, क्योंकि ये कब का है, करंट ईयर का है। करंट ईयर का हो, पेड हो, रिसीव हो, इससे मतलब नहीं, लेकिन कब का हो, करंट ईयर में। तो क्या वैसे एक्सपेंसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, outstanding, ड्यू, अनपेड, कुछ भी बताओ। ऐसे एक्सपेंसेस को क्या Income and Expenditure में रिकॉर्ड करेंगे? बिल्कुल करेंगे, you are right, बहुत अच्छा। Accrual basiss सर आप क्या समझा रहे हो, मुझे फिर से समझाओ। Accrual basiss तीन कंसेप्ट को बताता है, तीन छोटे छोटे टर्म को बताता है, वो मैं अभी आपको समझा दे रहा हूं ताकि जब आप आगे फर्दर एग्जाम्पल्स करोगे, क्वेश्चंस करोगे, तो वहां ये चीज आपको बिल्कुल क्लियर हो। तीसरा क्या होता है, अक्रूड। अक्रूड कंसेप्ट क्या होता है बच्चों? अक्रूड मतलब कोई भी ऐसा एक्सपेंसेस, कोई भी ऐसा इनकम जो कि करंट ईयर का तो हो, करंट ईयर का तो हो, बट अभी तक आपको रिसीव्ड ना हुआ हो, रिसीव्ड ना हुआ हो। तो मेरा अगला सवाल, कोई ऐसा इनकम जो कि करंट ईयर का है और रिसीव नहीं हुआ है, तो क्या ऐसे एक्सपेंसेस को, ऐसे इनकम को क्या हम Income and Expenditure Account में रिकॉर्ड करेंगे? बिल्कुल करेंगे। क्यों? क्योंकि है तो ये करंट ईयर का, लेकिन रिसीव नहीं हुआ है, तो ऐसे को हम लोग Income and Expenditure Account में रिकॉर्ड करेंगे। बहुत अच्छा बच्चों, इस, इस पार्ट में मैं आपको इन तीन टर्म को इसलिए बता दिया ताकि आगे आप बहुत कंफर्टेबल हो इस तीन टर्म के साथ। आइए देखते हैं अपना आगे।
तो हम Accrual basiss को ये एग्जांपल्स के साथ और समझेंगे। तो देखिए पहला एग्जांपल क्या है, rent paid for 12 month at the rate 1000 per month. सबसे पहला सवाल, क्या रेंट पेड रेवेन्यू नेचर का है? यस सर। तो क्या हम Income and Expenditure Account में लिखेंगे? बिल्कुल लिखेंगे सर। ये कितने महीने के लिए है? 12 मंथ के लिए है। और पर मंथ कितना Payment करते हैं? 1000। दैट इज, इसको हम Income and Expenditure Account में लिखेंगे। सर क्रेडिट साइड लिखे या डेबिट साइड, मेरा मतलब है इनकम साइड या expenditure side. Sir expenditure side लिखिए क्योंकि ये रेंट पेड है। तो हम लोग देखो बच्चों यहाँ पे लिख देंगे to rent paid. How much sir? Sir 12 into 1000, ये करंट ईयर का है, कितना हो गया? 12,000। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा सर। दूसरा एग्जांपल बताइए, rent paid for 10 month at the rate 1000 per month, rest are outstanding for the year. जरा ध्यान से समझिए, क्या outstanding मतलब आप जानते हैं? यस सर। ये क्या होता है? ऐसा एक्सपेंसेस जो कि करंट ईयर का बिलोंग करता है लेकिन वो पेड नहीं होता। तो ये बात बताओ, क्या हम Income and Expenditure Account में रेंट जो है 10 मंथ के लिए इंक्लूड करेंगे या फिर 10 और ये रेस्ट 2 मंथ 12 मंथ के लिए करेंगे? आपका जवाब बिल्कुल सही है, हम लोग 12 मंथ के लिए करेंगे। जो outstanding है क्या उसको भी लेना है? हाँ लेना है। क्यों लेना है? क्योंकि वो करंट ईयर का है। बहुत अच्छा समझ रहे हैं आप। यहां देखिए मैं दिखाता हूं आपको लिख के, टू रेंट पेड, कितना हमने पेड किया है, एक्चुअल में कितना पेड किया है सर? 10 मंथ के लिए पेड किया है वन थाउजेंड, वन थाउजेंड, तो टोटल कितना Payment हुआ? 10,000। बट हम लोग इसमें ऐड करेंगे, ऐड करेंगे outstanding रेंट। क्यों outstanding रेंट ऐड कर रहे हैं? क्योंकि ये करंट ईयर का है और Accrual कंसेप्ट बताता है कि Income and Expenditure में जो भी इनकम, जो भी एक्सपेंसेस करंट ईयर का है हम उसको लिखते हैं, वो रिसीव हुआ है या नहीं ये हमें मतलब नहीं। तो ये देखिए टू इंटू वन थाउजेंड, क्योंकि दो, दो महीने के लिए ड्यू था ये, तो हम इसे 12,000 लेंगे, ना कि 10,000। सर बहुत अच्छा समझ में आ रहा है, आप आगे बताओ, आगे बताओ। आगे देखिए, salary receive only for 8 month. Salary कितने महीने के लिए रिसीव हुआ है? पहले तो ये बताओ ये सैलरी रिसीव रेवेन्यू नेचर का है या नहीं? है सर। सर ये इनकम है या एक्सपेंसेस है? इनकम है क्योंकि रिसीव है ना, तो हम लोग यहां पे लिखेंगे बाय सैलरी रिसीव। ठीक है, अब एक बात बताओ, ये कितने महीने के लिए रिसीव हुआ है? 8 मंथ्स के लिए। लेकिन किसी भी ईयर में तो टोटल कितना होता है? 12 मंथ। तो 12 मंथ में से 8 मंथ के लिए रिसीव हुआ है, तो क्या 4 मंथ के लिए, क्या 4 मंथ के लिए सैलरी मेरा अक्रूड है? सर अक्रूड, हाँ अक्रूड मतलब यहां देखिए अभी हमने बताया था, अक्रूड मतलब ऐसा इनकम जो कि करंट ईयर का तो हो लेकिन मिला नहीं। तो क्या इसको हम रिकॉर्ड करेंगे क्या? बिल्कुल करेंगे। तो ये देखिए, ये तो जो मुझे रिसीव हुआ है 8 मंथ के लिए सैलरी कितने, 2000 पर मंथ के हिसाब से, तो ये 16,000 तो रिसीव हुआ ही है, लेकिन बाकी का मेरा क्या है? अक्रूड सैलरी है। कितने महीने का है सर? 4 इंटू टू थाउजेंड, ये 8,000 हो गया।
तो यहाँ पे हम कितना लिखेंगे? 24,000। आप समझ पा रहे हैं, आप देख पा रहे हैं कि कैसे अक्रूअल कंसेप्ट हमें मदद करता है Income and Expenditure Account बनाने में। अगर अक्रूअल कंसेप्ट नहीं होता तो ये क्या ये एडजस्टमेंट हम कर पाते हैं, ये एडजस्टमेंट कर पाते नहीं सर। सर मुझे एक बात याद आ रहा है, <coughs> आपने इस वीडियो के पार्ट 1 में हमें एक चीज पेंडिंग करवाया था कि, कि Income and Expenditure Account में हम सारे तरह के expenses, income along with adjustment लिखते हैं। तो बच्चों यही वो एडजस्टमेंट है, यही वो एडजस्टमेंट है जिसका बात हम लोग कर रहे थे। ये एडजस्टमेंट होता है, ये एडजस्टमेंट होता है। तो क्या मैं इस पेंडिंग को अब मैं ओके कर दूं? यस सर, ये बात मैं समझ चुका हूं। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं, आप बहुत अच्छा समझ रहे हैं। आगे तीसरे पार्ट को भी हमने कर लिया। चौथा पार्ट जरा संभल के देखिएगा। कमीशन रिसीव, पहले तो ये बताओ इनकम साइड लिखे या Expenditure साइड? सर रिसीव्ड है तो आप इनकम साइड लिखो। आगे 15,000 including 3 month for the next year. आइए जरा इसे अलग से समझते हैं। आपको कमीशन मिला है टोटल 15,000, ठीक है, जिसमें कि 12 मंथ्स तो आपका करंट ईयर होगा और 3 मंथ्स के लिए नेक्स्ट ईयर का जो नेक्स्ट ईयर का जो 3 मंथ्स है उसके लिए भी सैलरी आपको अभी ही मिल चुका है। तो आप एक बात बताइए, करंट ईयर में आपको कितना सैलरी मिला सर? 15,000। सर ये कितने मंथ का है? सर 12 मंथ तो करंट वाला और 3 मंथ्स फ्यूचर वाला, नेक्स्ट ईयर वाला। तो टोटल ये कितने मंथ्स के लिए मिला है सर? सर 15 मंथ्स के लिए। तो क्या ये 3 मंथ्स के लिए आपके पास एडवांस रिसीव हुआ है कि नहीं? जल्दी बताइए मुझे। यस सर हुआ है। करंट ईयर में अगर जब आप करंट ईयर में हो और फ्यूचर के लिए कुछ भी इनकम या एक्सपेंसेस आपको कुछ भी इनकम सॉरी रिसीव होता है तो वो आपके लिए क्या होता है? एडवांस होता है। तो क्या एडवांस, एडवांस इनकम को हम लोग करंट ईयर में लेंगे क्या? बिल्कुल नहीं सर। ऐसा कौन बोलता है? ऐसा अक्रूअल कंसेप्ट बोलता है। तो आप जल्दी से मुझे बताइए कि 3 मंथ का कैसे सैलरी निकालेंगे। तो 15 मंथ का सैलरी, 15,000 टोटल 15 मंथ के लिए है, तो एक मंथ के लिए कितना होगा? 15 से हम लोग इसे कट करेंगे 1,000, एक मंथ के लिए कितना हो गया? 1,000। तो 3 मंथ के लिए कितना होगा बच्चों? 3,000। क्या ये 3,000 एडवांस है? यस सर है। क्या इसको हम Income and Expenditure Account में रिकॉर्ड करेंगे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये एडवांस है, हम लोग रिकॉर्ड करते हैं करंट ईयर का। आप बहुत अच्छा समझ रहे हैं। आइए इसको भी करते हैं हम लोग। तो यहां पे हम लोग लिखेंगे बाय कमीशन फिफ्टीन था, यहां सॉरी, यहां पे लिखेंगे बाय कमीशन 15,000 और इसमें हम लोग लेस करेंगे एडवांस कमीशन, लेस करेंगे एडवांस कमीशन। एडवांस कमीशन कितने महीने का? एडवांस कमीशन <coughs> 3 महीने का। तो ये कितना रिकॉर्ड होगा? 12,000। Very nice. लास्ट में देखिए क्या लिखा हुआ है, interest receive on investment only for 6 month. कितने महीने के लिए मिला है? 6 मंथ। सर रिसीव्ड है तो क्या ये इनकम होगा? हाँ इनकम होगा। तो हम कहां लिखेंगे? इनकम साइड लिखेंगे, बाय इंटरेस्ट रिसीव्ड। अब ये देखिए रिसीव्ड कितने महीने के लिए हुआ है? 6 महीने के लिए। और एक साल में कितना महीना होता है सर? टोटल बारह महीना, जिसमें कि हमने छह महीने के लिए सिर्फ रिसीव किया है, बाकी का छह महीना क्या है सर? ये तो वही वर्ड है, अक्रूड है, अक्रूड है, अक्रूड है। अक्रूड को क्या हम Income and Expenditure में लेते हैं? हाँ लेते हैं। क्यों लेते हैं? क्योंकि ये इनकम टोटल करंट ईयर का है, भले ही कैश में मिला नहीं है। तो क्या इसको हम रिकॉर्ड करेंगे? बिल्कुल करेंगे। तो इंटरेस्ट रिसीव कितना हो गया? <clears throat> सिक्स इंटू फाइव हंड्रेड, तो यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं थ्री थाउजेंड और ऐड करेंगे अक्रूड इंटरेस्ट कितने महीने के लिए? सिक्स महीने के लिए, छह महीने के लिए। तो ये हो गया थ्री थाउजेंड, टोटल सिक्स थाउजेंड मेरा इंटरेस्ट। तो बच्चों ये क्या है जल्दी से बताओ सर, ये एडजस्टमेंट है, सर ये एडजस्टमेंट है। तो क्या आप इस बात को अच्छे से समझ पाए? एक पेंडिंग मेरा बाकी है, वो मैं अभी कंप्लीट करता हूं। ये देखिए वीडियो के जब पार्ट टू में जब हम रेवेन्यू नेचर को समझ रहे थे तो वहां पे हमने एक ट्रांजैक्शन को पेंडिंग किया था, आइए उसे भी कर लेते हैं। Purchase of ten percent investment for one lakh. क्या purchase of ten percent investment capital nature का है? यस सर। तो क्या ये Income and Expenditure में रिकॉर्ड होगा? बिल्कुल भी नहीं सर। अच्छा, ये Income and Expenditure में रिकॉर्ड नहीं होगा? नहीं होगा सर। ये देखिए इन्वेस्टमेंट के आगे जो रेट दिया हुआ है, ये तो जब भी हम इंटरेस्ट इन्वेस्टमेंट को परचेज करेंगे तो ये तो मेरा इनकम का रेंट है, इनकम का रेट है कि कितना रेट से हमें इस पे, इस इन्वेस्टमेंट पे इंटरेस्ट रिसीव होगा। तो sir ten percent that is one lakh का टेन परसेंट अगर हम निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा? टेन थाउजेंड। हमें करंट ईयर में कितना इन्वेस्टमेंट पे इंटरेस्ट मिलना चाहिए सर? टेन थाउजेंड। बट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? Interest receive six thousand only, six thousand only. तो आप मुझे जल्दी से बताओ बाकी का चार हजार क्या है? आउटस्टैंडिंग है, advance है और अक्रूड है। बहुत सही जवाब सर, वो आउटस्टैंडिंग नहीं है, advance नहीं है, ये अक्रूड है। अक्रूड मतलब वो इनकम जो हम अर्न तो कर लिए हो लेकिन रिसीव ना हुआ हो। तो इसको हम यहां पे अभी पेंडिंग को ओके कर देते हैं। इंटरेस्ट रिसीव सिक्स, सिक्स थाउजेंड और इसमें हम लोग ऐड कर देंगे अक्रूड इंटरेस्ट कितना? फोर थाउजेंड। तो टोटल कितना हो गया? टेन थाउजेंड। अब हम इसको अब यहां पे बैलेंस कर देंगे। देखिए तो देखिए इधर मेरा फोर्टीन थाउजेंड हो गया टोटल, वेरी नाइस। एक्सपेंसेस का साइड कितना हो गया? फोर्टीन थाउजेंड। इनकम का साइड कितना हो रहा है? ट्वेल्व थाउजेंड। ला ला ला, मतलब कि हमें टू थाउजेंड का लॉस हो गया और लॉस को हम लोग क्या लिखेंगे? Deficit लिखेंगे। ये मुझे बैलेंसिंग फिगर में लिखना होगा और यहां पे कितना हो गया deficit? टू थाउजेंड। तो आप देख रहे हैं कि हम Income and Expenditure कैसे बनाएं। आइए हम अपने करंट एग्जांपल को भी कंप्लीट कर लेते हैं। इस एग्जांपल में भी हमने एक एक एडजस्टमेंट को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ समझ के रिकॉर्ड कर लिया है। अब हम इसे भी बैलेंस कर देंगे तो हमें यह पता चल जाएगा कि ये Income and Expenditure बनाने में हमें प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है।
तो हम जल्दी से टोटल लगाएंगे। इनकम साइड का टोटल कितना होता है जल्दी देखो, 24, 12 और 6, ये टोटल हो गया 42, करेक्ट। और इधर कितना है 24, दैट इज जो ग्रेटर होता है वही हम दोनों कॉलम में लिखते हैं। तो इनकम में हमें 42,000 है और Expenditure में 12, 12, 24,000 है। दैट इज मेरा इनकम ज़्यादा है और एक्सपेंसेस कम है। तो यहाँ पे क्या होगा बच्चों, यहाँ पे सर surplus होगा कितने का सर 24, 42 माइनस 24 दैट इज 18,000 का। तो बच्चों अब मैं अपने वीडियो को सम, सम अप करता हूं, ठीक है। तो इस वीडियो में हम सीखें कि <clears throat> income and expenditure account profit and loss के जैसा कैसे होता है, ठीक है। ये हमने पार्ट 1 में देखा। Income and expenditure account cash, credit और Accrual basic ट्रांजैक्शन को कैसे रिकॉर्ड करता है, ये हमने पार्ट 3 में देखा। Income and expenditure account revenue nature के ट्रांजैक्शन को कैसे रिकॉर्ड करता है, ये हमने पार्ट 2 में देखा। और Income and Expenditure बनाने का मेन मोटिव क्या होता है, surplus और deficit को फाइंड करना, ये भी हमने पार्ट 1 में देखा। थैंक यू वेरी मच। आप इसी तरह सीखते रहिए और हमारे साथ बने रहिए। अगले क्लास में हम आपके साथ एक नया टॉपिक बैलेंस शीट NPO में हम लोग कैसे पढ़ते हैं वो लाएंगे। थैंक यू वेरी मच। अगर ये आपको अच्छा लगा हो तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं।